नमस्कार। जैव विकास के सिद्धांतों में आज हम पढ़ेंगे Darwinism के बारे में। जैव विकास के संबंध में चार्ल्स डार्विन का नाम सबसे अधिक प्रसिद्ध है। इन्हें H M S Beagle ship पर एक जल यात्रा करने का मौका मिला। जलयान की इस यात्रा में डार्विन ने अटलांटिक महासागर के कुछ द्वीपों, दक्षिणी अमेरिका के कुछ तटों और दक्षिण प्रशांत महासागर के द्वीप समूहों की यात्रा की, जिनमें गैलापागोस आइलैंड भी शामिल थे। इन्होंने इस यात्रा में बहुत सी सामग्री संग्रहित की। अपने अध्ययनों से इन्होंने एक सिद्धांत दिया जिसे थ्योरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन कहते हैं। लेकिन डार्विन सिर्फ अपने अध्ययनों से ही नहीं, बल्कि अन्य उस समय के जो लोग थे उनमें से भी कुछ की जो फाइंडिंग्स थी उससे इन्फ्लुएंस थे। उन्होंने माल्थस की प्रिंसिपल ऑफ पॉपुलेशन को पढ़ा था। इसके साथ साथ अल्फ्रेड वालेस जो डार्विन के समय ही काम कर रहे थे, उनकी फाइंडिंग्स भी डार्विन को पढ़ने के लिए मिली थी। तो स्वयं के अध्ययनों और माल्थस और अल्फ्रेड वालेस और इन सबको कंबाइन करके डार्विन ने अपनी Evolution की थ्योरी दी अपनी एक किताब में, इसका नाम था on the origin of species by means of natural selection. चलिए देखते हैं Darwinism के बेसिक कॉन्सेप्ट क्या हैं। डार्विन ने प्राकृतिक चयन का सिद्धांत दिया था, थ्योरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन। इसकी मुख्य बातें हम यहाँ देख सकते हैं। Over production, struggle for existence, variations and heredity, natural selection, survival of the fittest और ओरिजिन ऑफ न्यू स्पीशीज। ये समरी है Darwinism की। अब इसे डिटेल में देखते हैं।
ओवर प्रोडक्शन डार्विन ने बताया कि प्रकृति जीवों को पर्याप्त मात्रा में अपने ऑफस्प्रिंग्स प्रोड्यूस करने के लिए हालाँकि सफिशिएंट रिसोर्सेज नहीं देती, लेकिन जीवों में फिर भी ये टेंडेंसी होती है कि वे ओवर प्रोड्यूस करते हैं। ओवर प्रोडक्शन और enormous fertility. More individuals of each kind are produced than could possibly survive. उन्होंने बताया कि एक मछली अपने जनन काल में लाखों अंडे देती है, एक ऑयस्टर भी लाखों अंडे उत्पन्न करता है। इस प्रकार जीवों में बड़ी संख्या में ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस करने की संतति उत्पन्न करने की क्षमता होती है। स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस। अब इंडिविजुअल्स जो थे उन्होंने तो मल्टीप्लाई कर लिया ज्योमेट्रिक रेशियोज के अंदर, बहुत ज़्यादा अनुपात में, ज्यामितीय अनुपात में, लेकिन संसाधन प्रकृति में सीमित हैं। जैसे भोजन सीमित है, स्पेस सीमित है, पानी सीमित है। तो अब इन बहुत ज़्यादा संख्या में प्रोड्यूस इंडिविजुअल्स में एग्जिस्टेंस के लिए, ज़िंदा रहने के लिए संघर्ष होगा। ये जो संघर्ष है यह इंटेंस कंपटीशन की फॉर्म में होगा। ये कंपटीशन इंट्रा स्पेसिफिक भी हो सकता है, एक ही जाति के सदस्यों के बीच में, इंटर स्पेसिफिक हो सकता है, दो अलग अलग जातियों के सदस्यों के बीच में, और एनवायरनमेंट के साथ हो सकता है, एनवायरनमेंट के साथ स्ट्रगल हो सकता है। एक्सट्रीम एनवायरमेंटल कंडीशंस में जीव को संघर्ष करना पड़ता है। अब जिंदा रहने के लिए जो संघर्ष होगा, स्ट्रगल फॉर जो एग्जिस्टेंस होगा, इसमें कौन जिंदा बचेगा यह तय करेगा जीवों में किस प्रकार की वेरिएशंस हैं, किस प्रकार की विभिन्नताएँ पाई जाती हैं।
Competition among the organisms compelled organisms to change according to the condition. जीवों को बदलना पड़ेगा यदि उनको इस प्रतिस्पर्धा में, इस संघर्ष में जिंदा रहना है तो इनको उसके लिए अनुकूलित होना पड़ेगा, बदलना पड़ेगा। जो जीव यूजफुल वेरिएशन रखेंगे, उस वातावरण, उस परिस्थिति के अनुसार उपयोगी विभिन्नता रखेंगे, वे सरवाइव करेंगे और बाकी जो हैं वो नष्ट हो जाएंगे। जीवों में जो वेरिएशंस हैं वो फिर कई प्रकार की हो सकती हैं। वो हार्मफुल हो सकती हैं, वो यूज़फुल हो सकती हैं, वो न्यूट्रल हो सकती हैं। तो किसी एक जगह विशेष पर जो जीव मिलते हैं उनकी पॉपुलेशन वेरिएशन दिखाती है, उनमें अलग-अलग गुण पाए जाते हैं। ये गुण उस स्थान विशेष के लिए, उस स्थान विशेष की परिस्थिति के लिए उपयोगी हो सकते हैं, अनुपयोगी हो सकते हैं या न्यूट्रल हो सकते हैं। सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, जिस भी जीव में उपयोगी विभिन्नता मिलेगी उस जीव को नेचर सेलेक्ट कर लेगा। Individuals with more adaptive variation are better fit than the individuals with less adaptive variations. Hence, who are better fit in an environment would be selected by nature. जैसा अभी मैंने कहा, जो ऑर्गेनिजम्स ज़्यादा बेहतर फिट होंगे एनवायरनमेंट में, ज़्यादा अच्छी तरह ढले हुए होंगे, उसे नेचर चुन लेगा जिनमें उपयोगी विभिन्नता है, और बाकी जो हैं उन्हें डिस्कार्ड कर दिया जाएगा, नेचर के द्वारा हटा दिया जाएगा। नेचर जिसे चुनेगा उसे या तो वो जिंदा रखेगा या उसे ज़्यादा प्रोजेनी, ज़्यादा संतति उत्पन्न करने की बारी-बारी स्थितियां देगा, यानी उससे ज़्यादा मौके देगा प्रजनन करने के। डार्विन के अनुसार जो नेचर सेलेक्ट करता है वो यूज़फुल वेरिएशन के अकॉर्डिंग करता है।
During the struggle for existence, only those individuals could survive which exhibit such variations that are more beneficial in facing the hardship of environment. Origin of new species. किसी जाति की पॉपुलेशन में कुछ जीव एक तरह की यूज़फुल वेरिएशन रखेंगे और एनवायरनमेंट के साथ एक तरह से ढल जाएँगे। वहीं दूसरी तरह के उपयोगी वेरिएशन धारण करने वाले उसी जाति के जीव वातावरण के लिए एक भिन्न तरह से ढलेंगे। इस प्रकार एक ही जाति से भविष्य में दो या अधिक जातियाँ विकसित हो जाएँगी। Certain members of a population with one group of variation may become adapted to environmental changes in one way, while others with a different set of variations may become adapted in a different way. As a result, two or more species may arise from a single ancestral species. Darwin ने जाति के निर्माण की प्रक्रिया को समझाया। उन्होंने ये सार बताया कि जीवन के लिए जो संघर्ष होता है उसमें जिन जीवों में उपयोगी विभिन्नता होती है वे जीवित रहते हैं, उनके जीन्स अगली पीढ़ी में इनहेरिट हो जाते हैं और पीढ़ी दर पीढ़ी ये अनुकूलताएँ बढ़ती जाती हैं। ये अनुकूलताएँ बाद में जाकर एक नई जाति का निर्माण कर सकती हैं। डार्विन की जो थ्योरी थी इसका क्रिटिसिज्म भी किया गया। हालाँकि डार्विन ने बहुत महत्वपूर्ण ऑब्जर्वेशंस की थी और उन्होंने बहुत सारी नई बातों को बताया था, लेकिन इसमें कुछ कमियाँ भी बताई गईं।
सबसे बड़ी जो कमी थी वो ये थी कि डार्विन ने प्राकृतिक चयन अथवा सबसे उपयुक्त का जीवित रहना, जो डार्विनवाद का मुख्य तत्व है, इसका आधार ये बताया था कि जिन जीवों में विभिन्नताएँ वातावरणीय दशाओं के अनुसार उपयोगी होगी, वही बहुमुखी जीवन संघर्ष में सफल और विजयी होंगे। दूसरे शब्दों में लाभदायक विविधता को प्रकृति चुनेगी और उसी विविधता को धारण करने वाला जीव जीवन संघर्ष में विजयी बनेगा। लेकिन डार्विन इस वेरिएशन का आधार नहीं बता पाए। वे वेरिएशंस कैसे पैदा होती हैं, कितने प्रकार की होती हैं और कैसे इनहेरिट होती हैं, इस बारे में कुछ नहीं बता पाए। इसलिए उन्होंने सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट के बारे में तो बताया, लेकिन अराइवल ऑफ द फिटेस्ट, सबसे फिट आया कैसे, उस बारे में नहीं बताया। सबसे फिट को चुन लिया प्रकृति ने, ये बता दिया, लेकिन सबसे फिट आया कैसे इस बारे में नहीं बताया। डार्विन ये भी नहीं बता पाए कि मनुष्य में या कई और जीवों में जो वेस्टिजियल ऑर्गन्स पाए जाते हैं वो क्यों होते हैं। तो इस प्रकार डार्विन वेरिएशन के सोर्स को और जाति की उत्पत्ति के लिए कुछ और महत्वपूर्ण जो कारक थे उनके बारे में नहीं बता पाए। बाद में नियो Darwinism आया। क्या है नियो Darwinism? डार्विन की नेचुरल सिलेक्शन की जो बेसिक थ्योरी थी उसमें कुछ और नवीन जानकारियाँ जोड़कर उसको एनहांस और एडवांस बनाया गया, जिससे वे पक्ष जिनके बारे में डार्विन ने नहीं बताया था वे भी इस थ्योरी में जुड़ पाए। इसे नियो Darwinism कहा गया। जैसे कि वेरिएशन का सोर्स क्या है, कितनी तरह की वेरिएशन होती है। Darwinism और लेमार्किज्म में क्या डिफरेंस है, इस चित्र में बहुत बेहतर तरीके से हम समझ सकते हैं। लेफ्ट हैंड साइड में आप देखेंगे तो लेमार्क का जिराफ वाला उदाहरण आपको यहाँ दिखेगा।
लेमार्क ने ये कहा था कि जिराफ शुरू में सारे के सारे एक जैसे थे, छोटी गर्दन वाले और छोटे अग्रपाद वाले, लेकिन जब वातावरणीय परिस्थितियाँ बदली और उन बदली हुई वातावरणीय परिस्थितियों में इन्हें अपनी गर्दन को ऊँचा करके, अपने फोर लिम्स को ऊँचा करके पत्तियाँ खानी पड़ी, तो धीरे धीरे पीढ़ी दर पीढ़ी इनकी गर्दन कुछ लंबी होती गई और बाद में सारे जिराफ लंबे हो गए। यही एग्जाम्पल राइट हैंड साइड में डार्विन की बात को समझने के लिए भी हम यूज़ कर सकते हैं, लेकिन यहाँ जो फ़र्क है उसे हम देख सकते हैं। लेमार्क कहते थे कि सारे जिराफ छोटे थे और सारे बाद में बड़े हुए, लेकिन राइट हैंड साइड का चित्र जो है उसमें हमें पता चलता है कि जिराफ सभी ऊंचाइयों का ऊंचाइयों के हुआ करते थे, छोटी हाइट के भी थे, बड़ी हाइट के भी थे। जब वातावरण बदला, ज़मीन पर घास ख़त्म हो गई, सिर्फ जीवित रहने के लिए पेड़ के पत्ते ही बचे, उस स्थिति में छोटी हाइट के जो जिराफ थे उनमें हार्मफुल वेरिएशन थी, लेकिन ऐसे जिराफ जिनकी गर्दन लंबी थी, जिनकी फोर लिम्स लंबे थे, उनमें यूज़फुल वेरिएशन थी। इन यूज़फुल वेरिएशन वाले जिराफ को नेचर ने सेलेक्ट कर लिया और अंततः यही जिराफ बचे और बाकी छोटी हाइट वाले जो जिराफ थे वो नष्ट हो गए। तो जो मूल अंतर है लेमार्किज्म और Darwinism में, वो इस चित्र से हमें बिल्कुल स्पष्ट होता है। इस प्रकार आज हमने Darwinism के बारे में पढ़ा और इसका कंपैरिजन देखा लेमार्किज्म से।